इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Garden of Life Mykind Organics Vegan D तीन एक हज़ार IU Organic Spray शरीर के लिए विटामिन डी यानी कि कोलेकैल्सीफेरोल का एक शक्तिशाली और सक्रिय रूप प्रदान करता है, क्योंकि सूरज के संपर्क में आने के बाद शरीर स्वाभाविक रूप से यही पैदा करता है। ये बेहतरीन विटामिन डी अनुपूरक हर किसी के लिए है, लेकिन शाकाहारी और शाकाहारियों में विशेष रूप से विटामिन डी की कमी होने का खतरा अधिक होता है, क्योंकि सूरज की रोशनी के अलावा विटामिन डी के कुछ सबसे अच्छे स्रोत पशु उत्पादों से आते हैं। चूंकि विटामिन डी तीन एक वसा में घुलनशील विटामिन है, वेगन डी तीन में जैविक पौधे ओमेगा भी शामिल है, जैविक कद्दू के बीज के तेल और जैविक क्रैनबेरी बीज के तेल से। ये स्प्रे स्वस्थ हड्डियों के लिए कैल्शियम अवशोषण का समर्थन करता है। ये प्रतिरक्षा प्रणाली को ठीक से काम करने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, स्वस्थ हड्डियों और दांतों को बढ़ावा देता है। विटामिन डी तीन शरीर को मजबूत हड्डियों और दांतों के निर्माण और रखरखाव के लिए आवश्यक कैल्शियम को अवशोषित करने में मदद करता है। ये शरीर में फॉस्फोरस के स्तर को नियंत्रित करने में भी मदद करता है, जो हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। दो, प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देता है। विटामिन डी तीन प्रतिरक्षा प्रणाली को विनियमित करने में मदद करता है। ये शरीर को रोगाणुरोधी पेप्टाइड्स का उत्पादन करने में मदद करता है, जो संक्रमण को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। तीन, मांसपेशियों के कार्य में सहायता करता है। विटामिन डी तीन मांसपेशियों के कार्य को बनाए रखने में मदद करता है और विटामिन डी तीन का निम्न स्तर मांसपेशियों की कमजोरी और दर्द को प्रबंधित करने में मदद करता है। चार, कैल्शियम अवशोषण। विटामिन डी तीन का नियमित सेवन हड्डियों, मांसपेशियों और दांतों के स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए बेहतर कैल्शियम अवशोषण में मदद करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।